हलो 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 डीविनिंग मैं संदिप गिल तो आज आपके सामने एक टॉपिक लिए हूँ जिसका नाम है GM क्रोप जैसे ट्रांजनी क्रोप भी बोलते हैं क्या होता है किस तरह ने को त्यार किया जाता है पर तू आज अपने क्रोप पढ़ने जा रहे हैं जैनेटिक मस्टाड तो जो जैनेटिक मोडिफाइड मस्टाड होती है उसकी एक वराइटी करेगी है उसकी एक वराइटी है जो जैनेटिक मोडिफाइड है इसका नाम क्या है धारा हाइब्रिड मस्टाड इलेवन इसकी फुल फोर्म की बात करें तो क्या है धारा हाइब्रिड मस्ट जी है ना, color भी mustard और बात भी अपने के स्पे करें mustard से करें, आप देखो भी, अब ये variety ट्यार की थी इसकी, पहले इसकी रोक लगी, द्वारा चे इसको क्या करतीए गया, लांच करतीए गया, अब इसकी बात करें, इसकी ये जो variety थी ना, ये first edible variety थी, first edible, genetic modified crop, ठीक है, यहां पर एक चीज़ सामने आती है, कि अगर आप से पुछे जाए, edible, genetic modified crop की जब बात करें, तो वह mustard थी, और mustard में कौन सी variety थी, DHM 11, जो variety थी, अगर वैसे पुछे ले जाए, जाए, first India की पहली, इंडिया की first genetic modified crop है, कौन सी, तो तब आपने किसकी बात करेंगे, BT cotton की बात करेंगे, अब देख इसके नतर एक चीज़ है, कि आप से, हाँ यहां प एक चोटा सा question मनता है, कि first genetic modified crop की बात करेंगे, वह कौन सी है, अगर edible पुछा जाए, खाने ही हो गया है, तो पहले वाली कौन सी थी, mustard को, mustard को खाने की रूप में लिया जाता है, क्यों यह variety डवलप करी, क्या इसकी खासियत रही है, ऐसा क्यों है, और क्या क्या चीज़ है थी, क्या क्या परशानी है इसके अंदर, तो पुछ इसके बार अगर ट्राइल सके अंदर लगाते है तो फाइनल एक variety बनके त्यार हो जाती है, तो अब क्या हुआ, यह दो वराइटियां ले गई थी, इसके अंदर क्या गई थी, दो वराइटिया ना, एक तो लीगी थी वरुना, एक तो वरुना थी और उसका किसके साथ क्या गया था, चरुष जो वराइटि जो वराइटिड़ नाम थे यह यूरोपिय के लाइक राती थी, तो नमने बस्टर फीटियों वर्सटर की थी, और यह दुसार को तो वस्टर लीग थिया थे और बस्टर लाइटिक यह दियूंन 250 तो यह सी च्छतेक पर उपकी तो यह और और शृक किसी अनदर और्गनिजम का जीन आइसोलेट करके इस क्रोप में क्या किया जाता है? ट्रांसफर किया जाता है. ठीक है? आप इसमें करो चाहिए इसमें करो. दोनों के अंदर क्या किया जाता है? ट्रांसफर किया जाता है. किसी भी जीन को बाहर से लाके ना, किसी अनदर और जीन ट्रांसफर करके जो क्रोप स्तियार करे जाती है वो किसके नदर आते जैनेटिक मोडिफाइट यह ने जैनेटिक मोडिफिकेशन कर दिया उसका अगर इसी से करेंगे तो हो नहीं पाईगा ना किसी बाहर का जीन इंट्रेड्यूच करा ना बेगा इसे ट्रांजेनी क्रो जाए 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 से भी आपके इसकंदर से question पूछे जा सकते हैं, और पूछे भी गए हैं, कहां से कुछ नहीं, वह आपके जैसे वीडिया आगे बढ़ती जाएगी बताता जाओंगा ना, अब देको problem क्या आई है, अब आपको पता है कि mustard जो grope होती है, mustard जो grope होती है, इसकी खासियत क्या है, यह self pollination grope, pollinated grope होती है, ऐसा क्यों होता है, self pollinated क्यों है, क्यों, क्योंकि इसका जो flower है, ओके bisexual है, bisexual होने का पीचे का reason क्या है, कि एक ही flower के अदर male और female दुनों प्रजेंट है, दुनों ही प्रजेंट है, female और male, एक ही flower के अदर प्रजेंट है, जब male और female दुनों प्रजेंट है, तो इसमें क्या होगा, selfing हो जाएगी, ठीक है, तब selfing हो जाएगी, तो इसमें क् बात कर लिया तो तो यह अपने पास जो प्रोप थी इसी की जो पूलन है इसी की औरी को या अबरी के उपरी के नंदर जो हुआ को इसको फटाईल करने तो वह प्रकार क्या कै ऍथा लीकुट पॉलिनेशन होगा है तो वह इसी होगा है तुब दू of different crop को करातेँ अपっぱ 안 फो यहां पर समस्या क्या अने लगी देखोगी, समस्या क्या आ ने लगी means आसेसे हानकेतला कुई आपके पास E variety थी जी लिए रहोन माल हो लू और Eka माल लू B variety माल अब क्या होआ? यह अपने यह ifog जो सी अपने क्या मनम लेते हैं? यह अपने female reselast अब दुनों की दुनों कैसी है? यह भी Mastard व्राइटी है और यह भी Mastard क्योंकि उसमें वरुना लीग गया था एक और दूसरी कौन से लीग थी European व्राइटी लीग थी दुनों सेम क्रॉप थी और जब सेम क्रॉप थी तो सेम क्रॉप में क्या था अब इसमें क्या होता है कि जिसका तो मेल है उसकी तो कोई बरुम नहीं क्यों इसके मेल क्या करेंगे इसको आगर करतें गत यह क्रोस पोलीनेशन हो जाएगा कि जिसे अपने hybrid variety त्यार हो जाएगी अगर यह दोनों थी डिफरेंट यह अगर इनमें cross-polynated crop होती तो परन्तु यह क्या है self-polynated crop है अब self-polynated crop में problem क्या आती है कि इसके जो एंथर है यह एंथर होता है और इसमें क्या बनते पोलन बनते हैं ठीक है इसके जो पोलन है वो इसको फटाइल करेंगे क्यों करेंगे क्योंकि यह self-polynated crop है बायो-sexual flower है तो फिर तो समस्य होगी? समस्य होगी अब करेंगे इसके लिए तो इसके लिए तो पिर क्या है क्या तो आप एंथर को जो ब्लॉब कर दो अब एंथर को रिमॉब करना भी भाष्ट है यह लिखने में असान है एंथर को अलग करना बहुत मुश्किल है, मान के जोल इसके अंदर 6 एंथर है, 6 में से अगर आपने पांच उटा दे एक वी एंथर रह गया, तो वो गड़ बढ़ कर देगा पुरा, फिर अपने पूस हाइब्रीड वो पर आप नहीं मिलेगा, जो अपने प्योर जीन या फि इसको रिमोब करना एक भारी बात है, तो यह क्या क्या लगता है, अब इमेस्कुलेशन के अंदर क्या चाहिए, एक्क्यूरेसी, इसमें 100% एक्क्यूरेसी चाहिए भई, और जो बहुत मुश्किल है, काफी जादा मुश्किल है, अब जब तक या अंथर हटा नहीं पाएं दोनों की दोनों की ऐसी है, सोरी, दोनों की दोनी सेल्फ ओलिनेटर करोब है, और बाइस है, अब क्या हो, कि यह काम तो मुश्किल है, परन्तु इस काम को असान करती है, इमास्कुलेशन, भी अपने आप ऐसा हो जाए, कि अपने को हटाना है, इसके लिए, सबसे पहले ही क काम हो चुका था, बहुत पहले, और वो करने वाली एक कंपनी थी, जिसका नाम है, बाहर, बाहर, क्रोब साइंस के नाम से एक कंपनी है भी, ठीक है, बाहर, क्रोब साइंस के नाम से एक कंपनी आपने सुना होगा, इसका खूप सार पैस्टिस आइड बे आपने देखने को उस टेक्नोलोजी का नाम था, सुनना ये बड़ा इपोटेंट, इसके आगे मैं डबल हैज लगा आगे शोड़ देता हूं, बड़ी इसके लिए बार, बर्नीस, बस्टर, बस्टर, नाम की क्या है क्या है, टेक्नोलोजी विक्सित की गई, बड़ी इपोटेंट भी समझा, ये एक टेक्नोलोजी का नाम, आगे जाके बताएंगे बाहर, बर्नीस और बस्टर है क्या चीज, बाहर बर्नीस और बस्टर है क्या चीज, इसके बारे में आगे बात करेंग यह टेक्नोलोजी विक्सित किसे लिए की बाइर क्रोफ साइंस ने विक्सित की और यह प्रकार की टेक्नोलोजी है और इसका नाम है बार बरनीस और बस्टर अब हुआ गया यह प्रकार की का पेंटेंट पैन्टेंट तेकनलोजी इसने टेकनलोजी को बैन्टेंट भी खरा लिया ठीक है डाल सकती हैं अब आपक अपने दूब अबर और ये देखते हैं यह Тु भारत थी इंडिया एंडिया में क्या हगा कीस चीजए ली के अदर रहला है तो यह काम होए ड ne Sketha के एक सेंटर है सेंटर फोर जनेटिक मैनिपुलेशन इन क्रुव प्लांट ठीक है भी जो कापी है डेली केंदर ठीक है अब वो तो विदेश ने काम कर दिया एक फोर्नर कंपनी ने बना दी टेकनिक जिसका नाम सा बार बर्नीस और प्रस्टर टेकनोलोजी परंतु खुआ क्या वो तो विदेश का काम था इंडिया में क्या आवा इंडिया के अंदर एक सेंटर है सेंटर फोर जैनेटिक मेनिपलिशन इन दा क्रो प्लांट्स तो यहां पर क्या हुआ कि यहां पर एक चीज़ की यहां पर एक विस्सी थे वोईस चांसलर दिपक दिपक पैंटल नाम कहे का परसं था ठीके का नाम था उसका दिपक पैंटल नाम कहे का परसं था यहां भी इसके आपको गोगल पर पूरा मिल जाएगा पैंटल अक यहला नहीं था थोड़ी टेम भी थी इसकी वीसम भी चुए और यह बन्दा का था, देनिाटिक यद प्लांट ब्रीडिंग का बन्दा था, ठीक है? अभी नहींद, पहले वईस चैंसलर राहा है, अभी तो नहीं है, पहले था पराना था, ठीक है? हड़ चुक है इस पोस्से उसने क्या किया? इस एक टेक्नोलोजी का यूज किया ठीक है कौन सी टेक्नोलोजी का यूज किया नोंने बार बरनीस मस्टर बरस्टार नाम करेजिए के बस्टर करेजिए के बरस्टार लिखा इस टेक्नोलोजी का यूज करके क्या बनाया GM मस्टर बनाई थी के जिया मस्टड को उपन ने लब लब की थी उसमें था क्या यह चीज है क्या उसके बारे में आगे पढ़ते हैं आगे देखो अब भड़ा कि इनो ने क्या कि इस टेकनोलोजी का प्रयोग कर लिया है अब यह क्या थे भाई ये ना आए टेकनोलोजी ने थी यह थे जीन्स ये क्या थे? genes थे क्या कि isolated की थे? कहां से isolated की थे? एक soil bacteria था soil bacteria ठीक है? soil bacteria था, जिसका नाम क्या था? Bacillus Bacillus Mylo Liqui फेंस, ठीक है, बड़ा इपोर्टेंट है, कि एक टेकनोलोजी नहीं थी, ऐसे नाम तो उसका टेकनोलोजी क्यों दिया गया, यह टेकनोलोजी आज के नाम पर दिये गे, बार, बरनीस और बस्टर, यह क्या थे, जीन थे, ठीक है, इन जीन का प्रयोग किस ने किया था, दिप पैंटल एte सब्सक्राइब है अजिए है चीले पका मत्ली नाम कीसा सभक क्पयो explor yorki कि अब इन्होंने क्या प्रियोग तो एक नहुन में इस जीम का प्रियोग करके क्या नहीं किया कश गार तो बनाई जीर मस्टड बनाए ती स 착 उसके बारे में देखते हैं कि इसका क्या आप यह जीन जो बेक्टेरिया में पाएते सॉल बक्टिरिया नाम बैसिलस-अमिलो-狂 som止 t ना अमयलो लीक्विवेंस का नाम का यह जो बैक्टेरिया था इससे तीन त्रह के जीन क्या किये असिलेटर की गए ठीक है अब ज़रते हैं किया नों कि देखो भी जो व्राइटी त्यार की गई थी जिसका नाम था जीम मस्टर्ड शुरी यह क्रॉप थी अब इसको क्यों त्यार किए गया गए इसका नाम था यह अब इसको क्यों त्यार किया गया गया इसके फाइद गया थी यह, high yield variety थी, ठीक है, कैसी variety थी, high yield variety थी, ऐसा क्यों हुआ, इसके इंदर high yield variety होने का region गया था, अब देखो, यह क्या करती थी, 27% more yield करती थी, किसे, जो normal mustard थी, normal जो mustard crop सी, या normal जो पहले जो variety थी, उससे 27% more एक तो कर रही थी, और दूसरा क्या था, जो check variety थी, वाँ की, है न, check variety थी, 37% more yield थी इसकी, ऐसा क्यों हो रहा था, हाँ भी, अफस्त, ऐसा क्यों हो रहा था, कि जो dmh थी, वो क्या सी, tolerant थी, tolerant, किसके against अभी, tolerant थी है, herbicide के, herbicide के, tolerant थी है, herbicide थी है, herbicide और वो भी कौन सा, non selective herbicide, कैसा भी, non selective herbicide, non selective herbicide से यह क्या थी, tolerant थी, अब non selective herbicide से tolerant होने से क्या फाइदा हो, अब देखें भी, non selective herbicide क्या होते है, non selective herbicide आप सबको पता है, कि यह क्य करते हैं, kill, any type of vegetation, ठीक है, यह आपकी crop है, यह भी आपकी crop है, यह भी आपकी crop है, बीच में आपकी weed है, आपने क्या अगरा है, इसको डाले होगे, तो टोटल vegetation को क्या कर देगा, kill कर देगा, अब आप सुचो भी आप सके हो, देखो, सिद्धी सी बाद, ऐसा क्या है, अब आपने सिद्धा, इसको उपर डाल दिया, ठीक है, इसको उपर आपने क्या सिद्धी, non selective herbicide डाल दिया, तो यह क्या करेगा, इस crop को बचा देगा, क्यों कि crop क् इस herbicide से resistance, इस herbicide से क्या है, इसके लिए आपको अलगलगी नहीं डालना पड़ेगा, ना तो नहीं डालना पड़ेगा, और नहीं आपको ब्रोड लीफ का डालना पड़ेगा, नोन selective है डालो खतम करतेगा, तो यह non selective herbicide tolerant थी, तो इस tolerant के लिए जो जिम्मेवार जीन था, ठीक है, जो जिम्मेवार जीन था, उसका नाम क्या था, बर, नाम क्या था बर, ठीक है, बर जीन था इस tolerant को क्या गरता है, टोल्रेंट बनाता है ठीक है बर जीन का गरता जैसे बर प्रसनीज और बस्टर बढ़ने सबसे पहला काम था कि जो जैनेटिक याप बनाऊगे उस जैनेटिक मोरी फ提供 रोप के अंदर यिल्ड जाता होगी कारन क्या होगा उसकن कि क्योंकि वो हर्मी साइड के परती टोल्रेंट खें किस टायप के अर्दिव इस प्रकार के और वह नोन स्लेक्ट ही हर्विसाइड कौन सा है वो बायर की कमपनी ही एक क्योंकि नाम भी अपने साफ से रखेंगे इनकी काम है तो बस्ता नाम से एक बस्ता नाम से एक आता है ट्रीड नेम इसका ये कैसा नेम है तो बैर के नाम है ट्रीड नेम नेम से क्या आता है हर्विसाइड जिसके परतिक है Tolerant बसता नाम के असे क्या है Tolerant है Hervicite नाम के बसता जो ट्रेडर ने मना वैसे इसका नाम क्या है वैसे इसका नाम है Glophosinate Phosinate ये salt Glophosinate नाम का जो Herbicide या जिसका ट्रेडर ने बस्ता है वो कैसा है non selective herbicide है जिसको आप किसी भी crop में डालोगे तो सब चीज़ें को खतम करतेगा बट आप जब इस crop में genetic modified crop है या दारा hybrid master जो varieties में डालोगे तो इस सिरफ weed को मारेगा इस crop को कोई नुक्षान है नहीं पंजाएगा क्यों क्यों क्योंकि इसके अंदर herbicide के ठीक है और वो non selective herbicide कोई सा बस्ता उन्होंने अपने इसी इसाफ से नाम रखा क्योंकि ये जो technology लाएगी है ये भी किसकी लाएगी बायर साइंस की लाएगी है तो वो इससाफ से नाम रखा और इसका ट्रेडर ने की ये क्या करता है नोन सेलेक्टी हर्पी साइड के परथी डॉलरेंट बनाएगा तो शीद्धी सी बात हम इब ये पर क्या फसल है यह अपने फिल्ड है सोचे समझ आपने या तो यह पूरे को क्या करता है, खतम करता है, बट यह क्रोप नहीं इसे, डेड होती, बाकि अगर और कोई क्रोप होती तो वो इसके साथ मर जाती, पर यह क्रोप नहीं, बिल्कुल भी फेक्ट नहीं पड़ता, क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक जीन डाला हुआ है, जिसका ना अपने दू तरह एक दाएटिक यह लिए दि है यह लिए अपने, यह A वराइटि थी, ठीके? जो अपने मेल लेंगे, यह मेल बाराईटि माल लो, A वराइटि, और दूसरी वरायटि काउनसी लिए अपने को, बाइटि लिए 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 दूसरी ब्राइटि ब्राइटि अब क्या लिर दूनों व्रयू ऐन है इस के अंथर क्या कर रहा है इसके अंथर को करना अंथर को करना है इसके लिए की यह चीन, किस तरह बर्नीश जीन उसमें काम करते है अब क्या करते हैं बर्नीज जीन की बात आगे इमस्कुलेशन करना है कि अपने हाप हो जाएं तो इसे तो एक्रूइशन यहां पर टेकनलोजी का है यह जीन वो काम करते का देगा कैसे करें देखो यह जो बर्नीज जीन होता है यह एकस्प्रेक्स किसकों के अंदर होगा इव आपने पढ़ा होगा, ये क्या होता है, anther, ठीक है, और इस anther में क्या बनते है, pollen, क्या बनेगा इसके अंदर, pollen मनेगा, pollen formation होगा, अब क्या होता है, जो यहीं पे आप जब जब दंग से पढ़ता हो, आप पूरा पढ़ते हो, complete पढ़ते हो, अपने आगी classes के अंदर पढ़त तो उसमें एक cells होती है जिसका नाम होता थैपिटम cell News alsomak 잘 होती वह relative अब देखना क्या होता है जब Pollen formation हो रहता है तो यह Tapitum cell क्या करती है इस pollen को क्या करती है? Neutration provide करवाती है क्या करेगी nutrition provide क्या करवाती है ठीक है? नुट्रेशन क्या करती है? प्रवाइड कर रहा थी है. आई बास समझें? बरनीस जीन टैपिटम सेल के अंदर क्या होगा? एक्टिव होगा या उसके अंदर जाके वर्क करेगा ये और कहीं प्लांट के पूरे हिस्से में कई काम नहीं करेगा. टैपिटम सेल में ही क्यों करेगा? ये भी एक लोजिक है. टैपिटम सेल के अंदर ही क्यों करेगा? क्यों टैपिटम सेल के अंदर एक जीन पाया जाता है जिसका नाम है TA-19. ठीक है ठीक है जी एक प्रकार का क्या होता है प्रमोटर होता है क्या होता है प्रमोटर होता है क्या होता है प्रमोटर होता है यह प्रमोटर किसको करता है इस बस्ता जीन को करता है किसको करता है बस्ता असुरी बस्ता नी सुरी बरनीज बरनीज जीन को क्या करता है अब क्या ह है और टेपल्म सेल गाम के रहता है कि होएं न्यूरशन पर डवाइट करना कि 성тव पोलेन को चाखी इनकाडवलमेंट अच्छय से हो ताकि इनका development अच्छे से हो, इनका polenica, अगर इन अच्छे से develop हो जाएंगे तो इसको selfing कर देंगे, इसको रोगना है, ठीक है, इसको रोगना है, ऐसा क्यों कि इस cell pollinator करोप है, अब क्या किया, जैसे यह gene, bio technology के तुरू इंटर करवा दिया अपने, इसके अंदर, इंटर कर यह जाया, तो यह कहाँ चला गया, tap-tum cell के अंदर, अब tap-tum cell के अंदर यह क्या क्यों किया, क्यों किया, क्योंकि यह पे एक promoter है, क्यों है, टीए 29, यहां पे प्रकरगा क्या है, promoter, इसको क्या करेगा, express करेगा, इसकी जो quality है, या उसको बढ़ाएगा, बाकी जैए या अर्यक्तर निए करेगा, तो यह क्या करेगा, एक enzyme release ककलेगा, यह enzyme को क्या करेगा, release करेगा, उस enzyme का नाम होगा, RNA ठीक है? और ये RNA enzyme क्या करेगा? इस tapitum cell के इस tapitum cell के जो RNA होंगे उन्हेंको क्या करतेगा? degrade करतेगा, यानि ये cell क्या होजेगी? खटम होजेगी, जब ये cell खतम होगी ठीक है? जब ये cell खतम देगा pollen formation नहीं होगा जब ये cell खतम होगी क्या चाहिए तो इसमें पॉलन फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा अब क्या करेंगा यह प्रमोट करेंगा जैसे तो यह यह अपर नहीं बन पाएंगे तो यहां पर क्या आजाएगी मेल स्टरलेटी आजाएगी मेल λीटी आजाएगी मेल स्टरलीटी करने और झार ओर इस आरे सहं यह यहां पर हांट है ते नच लेट लेवल पर बिढिंग मेल जाएगी उस मेल स्टरलीटी का नाम के है द्रांसजनीक द्रांस inch उनीक मैल स्तरलिटी भी ढोलेंगे, मैल स्तरेलिटी इसको बोला जाएगा, क्य Finanz? क्यों कि भाई कोई Gene introduced करवाया है उसके अंतर, कोई Gene क्या क्या आ गया है, उसके अंदर introduce करवाया गया है, इस वजह से उसको क्या बोला जाएगा Transики Male St,, to यहां पर देखो ट्रांजनी के मेल स्टरलीटी आगी, पॉलन नोन अक्टिव हो गए, तो ये काम किसका होता है, बर्नीस का, तो सेकेंड काम किसका होता है, बर्नीस का होता है, अब बर्नीस जीन क्या कर देता है, ट्रांजनी के मेल स्टरलीटी इसके डवलप कर देता है, अब क्या था अपना क बात बढ़ी थी कि अपने पास एक ये चीज़ थी अपने पास एक तो ये प्लांट था प्लांट ए ठीक है जिसके सिर्फ अपने को क्या चाहिए थे मेल और दूसरा अपने पास क्या था ये प्लांट B था ना जो अपने पास क्या था प्लांट plant b था अपने पास migrant b था अपने पास, ठिक है ये अपने उसको female लेके चले थे इसको क्या मानना था अपने female और इसको क्या लेके चल थे अपने male नेपने अपने बेले machst पर अपने तो करता है अब इसके pollen क्या हो गए काम के निक्वेस आदर क्या है male star lady आ चुकी है male star lady इसके अंदर आ चुकी है क्यों आ गई gene कौन सा काम करा था बरनीश जी ने क्या किया tapitum cell को क्या कर दिया tapitum जो cell थी है सुनते जाना भई tapitum जो cell थी उनको क्या कर दिया degrade कर दिया यहीं वो खतम होगी है अब जब यह खतम होगी तो यहाँ पर क्या हुआ pollen को pollen को nutrition नहीं मिला तो pollen formation नहीं हुआ और जिसे pollen formation नहीं होता वो क्याते male style होते हैं और यह किस प्रकार की sterility थी genetic modified male sterility या transgenic male sterility को बोला जाता है यह को क्या बोलेंगे transgenic male sterility को बोला जाता है यह को क्या हुआ अब क्या हुआ अब क्या हुआ कि इन दोनों के बीच की male style है इसके अंदर male style है तो F1 आगे variety बनी गया से ठीक है कि आगे variety बनी गया से चलो इसका जीन इसके अंदर आ गया तो इसके अंदर पर नीस जीन आ जागा इसके अंदर पर नीस जीन आएगा कि नहीं आएगा बीनोर सी बात है कि यहां पर नीस जीन आ गया इसके यहां पर नीस जीन तो पड़ा है इस प्लांट के अंदर पर नीस जीन तो है जैसे वह पर नीस जीन पूरी प्लांट के अंदर हां एक्टिवेट जा कि वह पोलन में फिंधे होता है क्योंकि आपे यृति में लेता है। हहां नय पलन भेतम मैं समयास हैं प्रेल्ण होता है। आपने पास यहां पास भीया था है। ही मोई और मासिदे चरह को संद्धियान था之前 क्यों आपने निक्या पर मुटर बोलते हैं दिक्ट अब क्या चान पर नाम भाइगा क्योंकि यह परनी जिन है अब क्या किया जता है इसके अंदर एक यह जीन को डाला जाता है इस दीन का नम है बरस्टार जीन का नाम के बरस्टार अब ये बरस्टार क्या करेगा इसके एंटी काम करेगा इसके एंटी वर्क करेगा ठीक है इसको वो एक्टिव नहीं होने देगा यानि इसको कंट्रोल करेगा ठीक है इसको कंट्रोल करेगा तो ये क्या हो जाएगा ताकि आगे अगे वराइटी है इस तरह ही तरह जीन का वर्क होता है समझ flavors है बर्का काम होगा ऐसा जहाल न जई आप बर्णीस का क्या काम होगा और isn'to बर्स्टार काम होगा बर्टा का है टोलरेंट यौर्थ ऑफ य५्टी companion क्या घ्रतेश मhã इसके अग सasticallyफ टॉलरेंडstock लाग बगार Chrism 50% चेक से ज़्यादा होती है और नौर्मल को से 20% की ज़्यादा होती हिसली इसको grow किया जाता है ऐसा क्यूं होता है कि इसके पर नॉन सलेक्टिव हर्भी साइड का परक नहीं पडता है क्यों नहीं पड़ता कि अब बर्जीन क्या करता है रेजिस्टेंसियल टोटरेंट इसके अंदर पैदा कर देता है और कौंसा हर्भी साइड के पर दी बस्टा ठीक है जो बाएर कंपनी के दोबारा बनाया जाता जिसके ट्रेड नेम क्या बस्टा और आगे क्या हुआ, तो आगे देखो, बरनीश का काम कहता, बरनीश क्या एक चीन है, जो कहा जाता है, जैसे अपने प्लांट के अंदर इंट्रडूज कराते है, थुरू दा बायो टेकनोलोजी ना बायो टेकनोलोजी के सिस्टम के अंदर थू या जनेटिक इंजनियरिंग के सिस्टम के इंदर इंकोर्डड़ कर वा दिया इसको, जैसे इंकोर्ड़ करा दें तो यहिसी अठेक प्लांट के अंदर फैल जाएंगा, और सबस्से जख काम की करेगा यह तो बड़ी बात है, यह तो हई, बट इसके ओपर प्रमोटर नहीं हो था, बकिवह क्या करेगा, औ परनीज को परमोड करेका तो परनीज क्या करेका जिसका नाव नव रनेह मंगी क्या करेका अब जो निया प्लान्ट बना तो उसके अंदर ओलरेडी ही क्या प्रजेंट था बरनीस जीन था अब वो परनीस जीन तो जो एफ वन आएगा उसमें भी जाएगा और अगर वो एफ वन में चला गया तो जाने के वाद वो खाँ जाएगा सिद्धा एपिटम सेल फिर वहां भ जाएड कर देगा तो आगे वराइटी ग्रोव हो नहीं पाएगी और अंदर सेल्फिंग ही नहीं हो पाएगी कुछ भी नहीं हो पाएगा उसके लिए क्या किया गया दूसरी वराइटी जो अपने ए वराइटी ली थी उसके अंदर एक और जीन डालागा जिसे बरस्टार नाम था जो एंटी काम करता था किसके बनीश की बनीश को रोके गाघओ पिसके काम नहीं रोके का सथी काम को कि उसको क्या स्टाइब ना बनाए तो गर acá तो ऑफ्लं होगी या आगे तो आहे घो कि पतheल हो पेट लगा लाइक युक जादा जाएदा करना